तो बिल्कुल Lulu Mall में जिस तरह से हंगामा खड़ा हुआ है उसके बाद से आप देख सकते हैं कि जो पुलिस प्रशासन है वो पूरी तरह से लगातार सतर्क दिखाई दे रहा है। आप देखिए कि ड्रोन कैमरे से जो है Lulu Mall की जो सुरक्षा व्यवस्था है वो पुलिस द्वारा जो है वो जांची परखी जा रही है। आप देखिए कि Lulu Mall के बाहर जो है ये ड्रोन कैमरा जो है उड़ाया जा रहा है और बाकायदा ड्रोन कैमरे से जो है जो एक्टिविटी है लोगों की उस पर नज़र रखी जा रही है। खुद जो है पुलिस वाले आप देखिए कि इसको जो है बाकायदा जो है चला रहे हैं और पूरे आप देखिए मॉल के बाहर जो है आपको दिखाई दे रहा है कि जो ड्रोन कैमरा है वो उड़ता दिखाई दे रहा है। चप्पे चप्पे पे यानी जो सुरक्षा व्यवस्था है उसकी निगरानी जो है अब ड्रोन कैमरे से की जा रही है, क्योंकि जिस तरह से अचानक से लोग अंदर जाते हैं उसके बाद जो तस्वीरें हैं विवादित वो बाहर आती हैं कि कोई सुंदरकांड पढ़ता है तो कोई नमाज पढ़ता है, तो लिहाजा ऐसी चीज़ें ना हो तो इसीलिए अब ड्रोन कैमरे से जो है इन चीज़ों को जो है पुलिस परख रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जिस तरह से नमाज जो है अदा की गई थी और Lulu Mall में नमाज का जो वीडियो है वो वायरल हुआ था, उसके बाद अब पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। जांच में भी साफ हुआ कि नौ लोग थे जिन्होंने नमाज अदा करने के बाद जो वीडियो है वो वायरल किया था, उसमें चार लोगों को सुशांत गोल्फ सिटी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इनमें अगर हम बात करें तो जो गिरफ्तार किए गए हैं मोहम्मद रेहान, आतिफ खान, ये खुर्रम नगर इंदिरा नगर के रहने वाले हैं। इसके अलावा मोहम्मद लुकमान, मोहम्मद नोमान, ये भी खुर्रम नगर इंदिरा नगर के रहने वाले हैं। इसके अलावा जो मूल निवास है इनका सीतापुर का बताया जा रहा है। तो चारों को गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अभी कुछ देर पहले जो है यहाँ पे खुद जो है जो अयोध्या के परमहंस आचार्य हैं वो यहाँ पे पहुँचे हुए थे और यहाँ पर जो है शुद्धिकरण करने के लिए वो पहुँचे थे। उनका कहना था कि जिस तरह से मॉल में नमाज अदा की गई है तो ये व्यावसायिक प्रतिष्ठान है, संस्थान है, यहाँ पर हर वर्ग का आदमी आता है, महंत भी आते हैं, आचार्य भी आते हैं, आम पब्लिक भी आती है, हर वर्ग के तबके के लोग यहाँ पर पहुँचते हैं, उनका अधिकार भी है। लिहाजा जिस तरह से नमाज अदा हुई कहीं ना कहीं ये अशुद्ध हुआ है, तो लिहाजा जहाँ पर नमाज अदा की गई थी उस जगह को वो शुद्धिकरण करने के लिए पहुँचे थे। उनका ये कहना था कि वो अपने मंत्रों के जरिए जो है उस स्थान को जो है शुद्धिकरण करेंगे, लेकिन इसी गेट पर परमहंस आचार्य को जो है अंदर जाने से पुलिस ने रोका है और बहुत समझाने बाद जो है आखिरकार उनको हिरासत में लेना पड़ा है पुलिस को। इस बीच परमहंस ने विरोध भी जताया कि उनको जबरन जो है जाने से रोका जा रहा है, जबकि उनका अधिकार है कि सबकी तरह वो भी जो है Lulu Mall के अंदर जा सकते हैं। लेकिन पुलिस का मानना था कि इनके जाने से और जिस तरह के इनके विचार हैं शुद्धिकरण की ये बात कर रहे हैं उससे विवाद अंदर पैदा होगा, लिहाजा उनको हिरासत में ले करके पुलिस जो है यहाँ से रवाना हुई है। इस बीच पुलिस से धक्का मुक्की भी जो है परमहंस की हुई है। बहरहाल जितने भी Lulu Mall के बाहर जो गेट हैं वहाँ पर भारी संख्या में पुलिस फोर्स को लगाया गया है। अगर हम बात करें तो करीब पचास मीटर की दूरी पर जो है बैरिकेड्स कर दिया गया है। जो गाड़ियां हैं उनको पहले ही जो है पुलिस फोर्स चेक कर रही है, चेक करने बाद ही जो है उनको अंदर जो है एंट्री दी जा रही है। यानी लगातार प्रशासन जो है कोशिश कर रहा है, क्योंकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी जो है इस Lulu Mall के मामले को लेकर के काफ़ी सख्त नजर आए हैं। उन्होंने भी एक्शन लेने के निर्देश दिए हैं कि कोई भी विवादित चीज़ जो है Lulu Mall में नहीं होनी चाहिए। और जिस तरह की तस्वीरें, जिस तरह के वीडियो और जिस तरह का मामला जो है Lucknow में Lulu Mall को लेकर के सामने आया है, उस पर नाराज़गी भी उन्होंने जताई। और यही वजह है कि सीएम की सख्ती के बाद जो है अब नौ नमाजियों में से चार की गिरफ्तारी की गई है और जो पांच आरोपी फरार है उनकी भी लगातार तलाश कर की जा रही है। कैमरा पर्सन सौरभ साथ अनुपमा, Bharat Samachar, Lucknow.